नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल Agriakash पे। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में जैसे कि आपने थंबनेल में देखा, हम बात करने वाले हैं गेहूं में कल्ले कैसे बढ़ाएं और ऐसी कौन सी खाद है जिसको कि हम डाल दें तो कल्ले अपने आप बढ़ें। किसान भाइयों, होता क्या है कि किसी भी खेत में हम जब बार बार वही फसल लेते रहते हैं तो उसमें पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, तो उसमें हमें पोषक तत्वों को डालना होता है। तो गेहूं के साथ हम ऐसी कौन सी खाद डाल सकते हैं जिससे कि हमारे पौधों का विकास और साथ ही कल्ले बढ़ें। तो गेहूं में तो सबसे मुख्य चीज़ होता है वो है गेहूं के साथ जिंक और सल्फर। जिंक सल्फर आप चाहें तो अलग अलग खरीद के ला सकते हैं या फिर आप जिंक सल्फर का जो सम्मिलित पैकेट होता है उसे भी खरीद सकते हैं। अब यहाँ पे हम आपको बताएंगे जिंक क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, क्योंकि जब जिंक हम खेत में डालेंगे तभी खेत के कल्ले बढ़ेंगे। तो पहले हम ये समझते हैं कि जिंक क्या क्या फ़ायदे होते हैं। किसान भाइयों, जिंक इससे पौधों के जो कायिक विकास होता है, कायिक विकास में आपको समझाना चाहूँगा, जो उसका कायाकल्प होता है, जिसका पौधे का विकास होता है, इससे पौधे का विकास होता है। प्रजनन क्रियाओं के लिए भी ये आवश्यक हार्मोन्स के संश्लेषण में के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जिससे कि कल्ले बढ़ते हैं। दूसरी बात है, पौधों में वृद्धि करने के लिए इंडोल एसिटिक मेजरिन की अहम भूमिका होती है, यानी कि हमें इंडोल एसिड की एसिड की ज़रूरत होती है पौधे में वृद्धि करने के लिए, जो कि हमें जिंक से मिल जाता है। और तीसरी बात, जो कि जिंक का पौधों में प्रोटीन संश्लेषण तथा अवशोषण प्रत्यर्पण में भी मदद करता है, जिससे कि भी कल्ले बढ़ते हैं। तो हमें ये समझना बहुत ही ज़रूरी है कि गेहूं में कल्ले बढ़ाने के लिए हमें जिंक बहुत ही ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं सल्फर की। किसान भाइयों, सल्फर को जिंक में मिलाने के साथ गेहूं में कल्ले बढ़ते हैं। और तीसरी चीज़ हमें जो लेनी है वो है sagrika। किसान भाइयों, sagrika एक जैविक उत्पाद है जो पौधे में वृद्धि करने में मदद करता है। sagrika पोषक तत्व, विटामिन, वृद्धि हार्मोन जैसे ऑस्किन, साइकोटोटिस और ग्लेब्रियन वेटन जैसे मिनरल्स को शामिल करता है, जिससे कि हमारे पौधे बढ़ते हैं, पौधे में कायिक विकास होता है और उसके कल्ले बढ़ते हैं। sagrika जो है एक पाचक वृद्धि कारक है जो फसलों में वृद्धि विकास को बढ़ाता है। sagrika फसल की पैदावार को भी बढ़ाता है, पौधों में संपूर्ण पोषक तत्व देता है, जिससे कि बढ़वार, जड़, तना जैसे चीज़ें वृद्धि करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में आप समझ गए होंगे gehu mein kalle kaise badhaye, क्योंकि गेहूं में कल्ले बढ़ाने के आपने कई सारे वीडियोज देखे भी होंगे। और सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि आप यूरिया के साथ जिंक मिलाइए, सल्फर मिलाइए और तीसरी चीज़ मिलाइए sagrika, जिससे कि आपके कल्ले अपने आप बढ़ रही हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो में एक नए topic के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Agriakash.